बीमारी की हालत में अगर हम कुछ चीज़ें जो आम तौर से हम करते थे, ज़्यादा ज़्यादा इबादतें, अगर कोई इबादतें छूट रही, जैसे फ़राइज़ हो रहा है, कुछ थोड़ा बहुत सुन्नत वगैरह छूट रही है जो हम पहले करते थे, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उसका भी सवाब देगा। हमें मायूस नहीं होना चाहिए कि हमारी ये इबादतें छूट गई। सही बुखारी की हदीस है कि इज़ा मरिज़ अल अब्दु, कि जब बंदा बीमार होता है तो कुतिबा लहू मिस्लु मा कान यामलु, कि फिर जो सेहत की हालत में जैसे वो कर रहा था ना, वैसे उसको सवाब मिलता रहता है। तो एक दो दिन बीमार हो गया, कुछ दिन बीमार हो गया, तो अल्लाह ताला उसका सवाब नहीं बंद करता है। जो बराबर वो करते आ रहा था, बीमारी की वजह से वो सिलसिला रुक गया है, तो अल्लाह ताला उसको नवाजते रहता है। फ़राइज़ नहीं, सुन्नत की बात कर रहे हैं। फ़राइज़ तो नहीं छोड़ना है बीमारी में, जब तक दिमाग वर्किंग में है तब तक नमाज से छुट्टी नहीं है, नमाज तो नहीं छोड़ना।